आयो लालक जुले लाल इस मेले में हमारे बीच उपस्तित हमारे पूरु पालक मंत्री चंद्रशेकर बावन कुले जी डॉक्टर मिलिन माने जी भारतियस इंदु सभा के हमारे प्रमुक गंचामदास कुक्रेजाजी, विरेंद्र कुक्रेजाजी, संजेजी चौधरी पृतिमाजी मत्रानी, डॉक्टर विंकीर उगवानी, दौलत जी कुंगवानी, राजेश वटवानी मिला सयोजक, सती शानन्दानी, मनेश दास्वानी, सुष्मा तै चौधरी, राजुबाई हिंदूस्तानी, वन्नना तै खुशलानी अशोक केवल रमानी, मन्जु कुंगवानी, किशोर लालवानी, किशना सुधानी, गुड़ू केवल रमानी, तुलसी दास कुशलानी, जै प्रकाश सहज रमानी, महंदास जी ठाकूर, रमेज जी जैस्वानी, मरोज जी मुर्यानी मन्चासीन सभी महनुभाओ और यहां पर उपस्तित सभी बेनों और भाईयो मैं सबसे पहले आप सभी को चेटी चन की बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूँ और इश्टदेव जुले लाल इस नववर्ष में हम सभी की मनो कामनाओं को पूरा करे हम सभी को आप सभी को उनके आशिरवात से सुकह समाधान आरोग ऐश्वर्य मिले और सबसे महत्वकी बात हम सभी को इस साल अच्छा स्वास्थ मिले ऐसी मैं इश्टदेव जुले लाल जी के सामने प्रार्थना करता हूँ मुझे बड़ी खुशी है वो भी ठीक होगा राजवाई अगर जुले लाल जी का आशिरवाद होगा तो वो भी मनो कामना पूरी होगी मुझे बहुत खुशी है कि हर वर्ष यहाँ पर एक बहुत सुन्दर मेले का आयोजन होता है यह मेला हमारी संस्कृती का प्रदर्शन करने वाला मेला है यह मेला हमारे सामाजिक अभिसरण का मेला है यह मेला हम सभी को साथ में लाकर हम एक परिवार है इस भावना को जागरूत करने वाला मेला है और मुझे बड़ी खुशी है कि मारा जो सिंदी समाज है जिसने बहुत विपदाय सहन की है लेकिन संगर्ष नहीं छोड़ा और उस संगर्ष के कारण ही इतनी विपदाओं से उबर कर भी आज पूरे विश्व में अपने वजूत को सवारने का काम हमारे सिंदी समाज ने किया है और इसलिए ऐसे सभी लोगों का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करना चाहता हूँ मुझे इस बात की खुशी है कि जिस समय मैं मुख्य मंत्री था हमने कुछ निरने लिए और विशेश रूप से हमारे सिंदी भाईयों को उनके जो मालकी हक के पट्टे है जो फ्री होल्ड के पट्टे है उनको देने की शुरुवात हमने की और हमने ये कहा कि जब ये लोग प्रताडित होकर वहां से आये थे तो हमने उस समय हमारे प्रधान मंत्री जी ने सिंदी समाज को ये कहा था कि आप जहां जगा देते बस जाईए आपको वही जगा की मालकी मिलेगी लेकिन सतर साल निकल गए वो मालकी नहीं मिली मुझे खुशी है प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रतु में फ्री होल्ड के पट्टे देने का काम हमने शुरू किया आज मुझे इस बात का दुख है कि फिर एक बार उसमें कुछ रुकावट आई है लेकिन चिंता मत करिये जुले लाल जी का आशिरुवाद है सारी रुकावटे दूर होगी और सभी का काम हम करके दिखाएंगे आज मुझे ये बात कहते हुए बहुत गर्व है कि हमारे अरजुन्दा जी कुकरे जा हो या फिर यहाँ पर अलग-अलग प्रकार से हमारे नेताओं ने जिस प्रकार से हमारे सिंदी समाज को एक नई पैचान दी एक नया नाम दिया और आज उसी परंपरा को हमारे विक्की जी भी यहाँ पर चला रहे हैं हमारे सारे दोस्त यहाँ पर चला रहे यह हमारे लिए बहुत खुशी की बात है लेकिन इस मेले में सबसे महतुपुरुन चीज अगर कोई होगी तो मुझे लगता है कि हम अपने इतिहास की याद जो सबको दिडाते है क्योंकि कोई सिंदी ये न भूले कि उसका इतिहास ये स्वरणिम इतिहास है ये सबसे पुराना इतिहास है दुनिया की सभ्यताओं की सबसे पुरानी सभ्यता के प्रतीक अगर कोई है तो हमारे सिंदी भाई है हमारा सिंदी समाज है और दोस्तों सालों तक अंग्रेजु ने हमको इतिहास पढ़ाया वोई इतिहास हम पढ़ते रहे और हम लोगों को बताते रहे कि आरिय बहार से आये थे वो यहाँ आकर मोंज दाड़ो और हरपपा में बसे लेकिन अब इस इतिहास का परदा फाश हो गया और अब अभीजित चावडा जैसे हिस्टोरियंस ने प्रोफेसर शिंदे जैसे हिस्टोरियंस ने डी एने के माध्यम से ये प्रस्ता पित कर दिया कि दुनिया की सबसे पुरानी संस्कृति और सब्विता कोई होगी तो सब्त सिंदू की सब्विता है दुनिया की दुसरी कोई भी सब्विता हमारी सब्त सिंदू की सब्विता से पुरानी नहीं है और कोई आर्या बहार से नहीं आए तो हमने दुनिया को सभ्यता दी, अब ये पूरे तरीके से दुनिया में DNA के माध्यम से establish हो चुका है, हम बाहर गए, हमने सभ्यता दी, दुनिया की सारी भाशाओं को अगर किसी ने जान दी है, अगर शब्द दिये है, तो हमारे संस्कृत में, हमारी भारतिय भाशाओं ने उसको ये सारे शब्द दिये है, और इंडो यूरोपियन लैंग्वेज जिसको कहा जाता है, वो इसी भारत में पैता हुई, और पूरे यूरोप में गई हुई है, तो भारतियों को हमें ये स्वाभिमान होना चाहिए, कि अब हम बाहर से आये हुए नहीं है, हमारे से पु आया गया, कि आर ये अलग है, द्रवीड अलग है, लेकिन अब R1 A1 A ĐiA ने इसके माध्यम से ये भी एस्टेप्लिश हो गया, कि चाहे वो पंगाल हो, चाहे पुप पश्यम का गुजरात हो, चाहे वो साउथ हो, या नोर्थ हो, चाहे वो दलित हो, या प्रामन हो, हम सभी का DNA एक है और वो सारा DNA सब्त सिंदू की सब्विता से आया हुआ DNA है तो ये भी आज सारे साइन्टिफिक evidence के माध्यम से पता चला है और इसलिए मैं तो आप से निविदन करना चाहता हूँ अपने छोटे छोटे बच्चों को भी ये सब्त सिंदू की सब्विता क्या है इसके बारे में बताईए उनके मन में कोई अपराद बोड नहीं होना चाहिए वे एक ऐसे परिवार से एक ऐसी संस्कृति से एक ऐसी धरोहर से आते हैं जिस धरोहर ने दुनिया को विचार दिया संस्कृति दी भाशा दी दुनिया को जीने का तोर तरीका सिखाया और उसका स्वाभिमान भी हमको होना चाहिए और उसका अभिमान भी हमको होना चाहिए और इसलिए मैं ये मानता हूँ कि ये केवल मेला नहीं है तो हमारी संस्कृति की याद फिर एक बार ताजा करने का एक ऐसा मकाम है जिसमें आने वाली पिढिया फिर एक बार हमारे समाज को उसी उचाई पर ले जाएगी जिस उचाई के हम हगदार है और जिस उचाई पर हम रहे हैं और इसलिए इस मेले के लिए मैं आपको बहुत बहुत शुपकामनाय देता हूँ और भगवान जुले लाल से प्रार्थना करता हूँ कि जल्दी ही हमारे भारत देश को वो मकाम मिले कि जिस मकाम में सब्त सिंधू की संस्कृति को फिर एक बारम पुनर्जिवित कर पाए धन्यवाद, जय हिन, जय भारत, जय जुले लाल